Hello friends, welcome back design ki Baat channel में। तो आज हम आपको एक बढ़िया सा tutorial बताएंगे। इसकी हेल्प से आप बहुत ही शानदार वेबसाइट, एप्लीकेशंस वो सब डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये मैं आपको दो प्लगइन बताऊंगा वायर फ्रेमिंग के लिए, जो कि बहुत ही यूज़फुल होंगे आपके लिए। तो एक बार देख लेते हैं हम कौन-कौन से प्लगइन हैं वो, और एक इसमें से पेड होगा और एक जो होगा वो हमारा फ्री होगा। तो पहले हम फ्री वाला एक बार डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम पेड वाला डिस्कस करेंगे। जो पेड वाला हमारा प्लगइन है वो बहुत ही शानदार प्लगइन है, बहुत ही अच्छा प्लगइन है, मस्ट यूज़ है, बट वो थोड़ा सा पेड है, तो देख लीजिएगा अगर आपके बजट में है तो आप यूज़ करिएगा उस चीज़ को, है ना, क्योंकि बहुत ही अच्छा है। उन्होंने पेड में रखा है लेकिन बहुत ही अच्छा इंटरफेस है और आपको पूरा साइट मैप बना के दे देगा। पहले साइट मैप से आप पूरा वायर फ्रेम क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगा मुझे। पहले मैं फर्स्ट वाला डिस्कस कर लेता हूँ आपसे। फर्स्ट वाला जो प्लगइन है हमारा, तो फर्स्ट हमारा प्लगइन है वायर फ्रेम Designer. तो ये अभी हम क्या करेंगे, अभी इसमें हम रन करके देख लेते हैं। यहाँ से हम प्लगइन में जाएंगे और फिर फाइंड मोर प्लगइन करेंगे और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे wireframe designer, wireframe designer. तो ये प्लगइन काफ़ी अच्छा है, ये भी हमें पूरा वायर फ्रेम क्रिएट करके दे देता है, जैसा आप अपना वेबसाइट बनाना चाहें, है ना। तो अभी इसमें ये प्रॉपरली फ्री नहीं है आपका, है ना। ये क्या करता है, ये आपको टेन डिज़ाइन क्रेडिट्स देता है, है ना। तो इसमें से अगर आपने एक डिज़ाइन क्रिएट कर लिया तो वो आपका नाइन हो जाएगा फिर। तो ये दस क्रेडिट देता है, उसके बाद ये पेड है, है ना। बट हमारा जो नेक्स्ट वाला है अ, सिर्फ एक देता है और वो भी सिर्फ एक पेज आपको डिज़ाइन करने के लिए देगा, वो फ्री में जो एक फ्री देता है वो सिर्फ एक पेज ही देता है, है ना। बट ये आपको टेन डिज़ाइंस देता है। तो अभी हम ये वाला प्लगइन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि ये प्लगइन से हम क्या कर सकते हैं, है ना। बहुत ही अच्छा प्लगइन है, खासकर उन you I U X designer के लिए जो जस्ट अभी स्टार्ट कर रहे हैं अपना, है ना। तो उनको वायर फ्रेम बनाने में प्रॉब्लम होती है कि कहाँ से स्टार्ट करें, तो इस चीज़ को वो इसमें प्लगइन के थ्रू बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। तो जस्ट उन्हें क्या करना है, जस्ट जैसे कोई हमारे पास क्लाइंट आया और उसने बोला कि हमें इस चीज़ की वेबसाइट चाहिए, जैसे कि कोई हमारा क्लाइंट आया, उसने बोला कि design a website, design a website, a website for yoga studio, ठीक है।
योगा स्टूडियो। तो इससे क्या होगा कि ये हमने इसको एक तरह का प्रॉम्प्ट दे दिया। अब ये इससे एक वायर फ्रेम, एक वेबसाइट का वायर फ्रेम ये डिज़ाइन करके दे देगा हमें। तो देखते हैं कि क्या चीज़ डिज़ाइन कर रहा है ये, है ना। तो अभी ये थोड़ा सा एआई जो है वर्किंग में लगा हुआ है कि कैसा होगा हमारा योगा स्टूडियो। तो अभी देखिए हमने एप्लीकेशन वाला चूज़ किया तो ये एप्लीकेशन के हिसाब से बना रहा है, है ना, कि हमारा जो एप्लीकेशन का पेज होगा वो कैसे बनेगा। तो अभी हम इसी का हम डेस्कटॉप वर्जन भी करेंगे, है ना। तो देखिए ये क्रिएट कर रहा है, कितना बढ़िया पेज इसने क्रिएट कर दिया, है ना। तो इस तरह का वायर फ्रेम बनाने में हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगने वाला था, बट इसने बहुत ही ईजिली कर दिया और बहुत ही जल्दी कर दिया। तो ये you I x designer के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। और ये देखिए यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, पूरा इसने ऑटो लेआउट भी यूज़ करके दे दिया है। तो ये देखिए टॉप बार इन्होंने ऐसा बनाया है, तो बहुत ही गजब का प्लगइन है ये, है ना। अब वायर फ्रेम अगर आपको करना है तो आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको स्केच बना के फिर करना है तो आप वैसे कर सकते हो, बट अगर आपको ईज़िली चाहिए, है ना, तुरंत के तुरंत चाहिए, तो ये प्लगइन बहुत ही अच्छा है यूज़ करने के लिए। तो अभी यहाँ पे हमने एक एप्लीकेशन के लिए डिज़ाइन कर लिया है ना, ये मोबाइल एप्लीकेशन का व्यू है। तो यहाँ से हम जाते हैं, हमें अगर डेस्कटॉप चाहिए, देखिए यहाँ पे मोबाइल सेलेक्ट है, इसको हम डेस्कटॉप में कर लेते हैं। और ये हम यहाँ पे इसको कॉन्टेक्स्ट भी बता सकते हैं, है ना, कि आपके प्रोडक्ट का बैकग्राउंड कैसा रहेगा, आपका टारगेट यूज़र कौन रहेगा, तो वो भी हम इस पे यहाँ पे बता सकते हैं, है ना। तो अभी हम जाते हैं, इसको ओके कर देते हैं। तो अभी यहाँ पे हम यही चीज़ रहने देते हैं। और एक और देखिए हमारा पे यहाँ पे क्रेडिट जो है वो नाइन हो गया है, ये पहले टेन था, तो हमने एक डिज़ाइन यूज़ कर लिया है, तो अब ये नाइन रह गया है। तो अभी हम सेम ही डेस्कटॉप के लिए करते हैं। तो ये देखिए इसने बनाना स्टार्ट कर दिया, हमारा जो वेबसाइट है वो बनाना स्टार्ट कर दिया इसने, ये देखिए। तो ये बहुत ही अच्छा प्लगइन है, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं खुद यूज़ करता हूँ इसको जब मुझे कोई कुछ डिज़ाइन करना होता है, है ना। मेरे पास कुछ ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो कि कहते हैं कि हमें ये एक दिन में चाहिए, है ना, तुरंत बना के दीजिए आप। तो मैं इस चीज़ का यूज़ करता हूँ वहाँ पे, है ना। तो ये बहुत ही यूज़फुल है। बट ये, ये जो है ये टेन डिज़ाइंस देता है आपको, है ना। उसके बाद आप पेड ले सकते हो, है ना। तो ये देखिए इसने कितनी बढ़िया जो वायर फ्रेम है वो क्रिएट करके दे दिया है, देखिए।
है ना। अभी हम इसको ऑफ कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। तो ये देखिए, ये इसने कितना बढ़िया टॉप, टॉप बार बना दिया, ये बना दिया, है ना। तो ये प्लगइन बहुत ही शानदार प्लगइन है और यूज़फुल है यूएक्स डिज़ाइनर्स के लिए, अदर डिज़ाइनर्स के लिए भी यूज़फुल है। अगर आप यहाँ से इंपोर्ट करके इसको, अ, पीडीएफ में कन्वर्ट करके अगर आप कहीं यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, है ना। अभी हम नेक्स्ट वाला प्लगइन देखते हैं जो कि हमारा पेड है, बट उसमें एक पेज आपको बनाने को मिल जाएगा। तो अभी हम शुरू से देख लेते हैं कि उसको कैसे यूज़ करना है। वो बहुत ही अच्छा AI website builder है, है ना। उसके थ्रू हम एक wireframe design करेंगे, है ना। तो I hope guys कि ये वाला प्लगइन आप लोगों को अच्छा लगा हो। अभी अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को, और अगर पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो इस वीडियो को लाइक कर देना। इस तरह के design tutorials, tips and tricks आप लोगों को इस पे मिलती रहेगी, है ना। सो प्लीज़ लाइक करिएगा, सपोर्ट करिएगा। तो अभी नेक्स्ट वाला जो हम देखेंगे वो पेड वाला है, बट बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। ये जो है मैंने क्रिएट किया है, ये बहुत ही जल्दी किया है, बट इसमें थोड़ा सा एक और चीज़ इसमें है कि इसमें डिज़ाइन बहुत ही यूनिक नहीं मिलते हैं आपको, है ना। इसने ये वाला डिज़ाइन तो बहुत ही अच्छा बनाया है, ये वाला जो, अ, एप्लीकेशन के लिए बनाया है इसने, वो बहुत ही अच्छा बनाया है। बट ये जो वेबसाइट के लिए बनाया है इसने थोड़ा ओल्ड फैशन है, है ना। तो अभी इसमें थोड़ा सा ओल्ड फैशन हो जाता है, बट आपको थोड़ा सा, अ, प्रॉम्प्ट के साथ यूज़ करना आना चाहिए अच्छे से। अभी तो मुझे आपको दिखाना था तो मैंने जस्ट सिंपल ही यूज़ किया है प्रॉम्प्ट। अगर आप बोलोगे तो मैं एक प्रॉम्प्ट पे भी वीडियो बना दूंगा कि प्रॉम्प्ट कैसे लिखते हैं, हम डिज़ाइन के लिए अपना प्रॉम्प्ट कैसे लिखते हैं, है ना, उस पे भी एक वीडियो बना दूंगा, है ना, फुल डिटेल में कि कैसे क्या चीज़ यूज़ करेंगे तो कितना अच्छा आउटपुट आएगा। तो चलिए फ़िलहाल अभी इस, यहाँ पे इसको, अ, अभी यहाँ पे इसको हम यूज़ करेंगे भी यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला प्लगइन है हमारा। तो अभी क्या करते हैं, हम उसको कर लेते हैं। उस प्लगइन का नाम है Relume, Relume AI। तो अभी जस्ट लेटेस्ट ही आया है ये, है ना। तो ये आ गया यहाँ पे, ये हमने कम्युनिटी खोल दी है। तो यहाँ से हम ये याद रखिएगा कि ये देखिए हम बैक में जाते हैं तो यहाँ Relume library है, AI powered site builder, इसको खोलना है ना। AI powered site builder है, यहाँ पे कुकीज़ के लिए मांग रहा है।
तो यहाँ से हम जनरेट कर सकते हैं। पहले हम साइन अप करके देख लेते हैं, नॉर्मली भी हम कर सकते हैं बट ये साइन अप मांगेगा ही, तो एक बार साइन अप करके देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए इनका जो है वो मंथली और एनुअली पैक है, तो वो, वो नहीं करेंगे अभी हम, है ना। यहाँ पे हम ये ज्वाइन फॉर फ्री वाला कर लेते हैं, है ना। तो अगर आप पेड लेना चाहते हो तो ये यहाँ से आप पेड कर सकते हो। अ, मैं तो कहता हूँ अगर आप पेड लेना चाहते हो तो पेड ले लेना, है ना। तो यहाँ पे हम अकाउंट हमें क्रिएट करना है, है ना। तो हम क्रिएट कर लेते हैं अकाउंट। तो यहाँ पे हमने ये देखिए साइन अप कर लिया है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछ रहा है, उसके हमें आंसर दे देना है कि आप कौन है, क्या यूज़ करते हैं, है ना। तो मैं यहाँ पे Designer कर दे रहा हूँ, where do you work, company name. तो यहाँ पे मैं कुछ भी डाल देता हूँ, एक्स एक्स वाई जेड, है ना। और यहाँ पे मैं कर, कर देता हूँ ओनली मी, है ना। कंपनी साइज, एजेंसी, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ अदर्स, है ना। यहाँ पे how did you hear about Relume library, तो मैं यहाँ पे यूट्यूब कर देता हूँ, है ना। फिर यहाँ पे हम कंटिन्यू करते हैं। तो ये थोड़ा सा ये चीज़ें पूछता है, है ना। तो यहाँ पे हमने ये क्रिएट कर लिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये देखिए ये आ गया हमारे पास। यहाँ पे हम अब जाएंगे साइट बिल्डर वाले ऑप्शन में, है ना। तो बिल्ड अ साइट, यहाँ पे हम जाते हैं। तो यहाँ पे जाते हैं हम, देखिए यहाँ पे वॉच अ वीडियो कह रहा है, तो अभी हम इसको स्किप कर देते हैं। तो ये देखिए ये, ये यहाँ पे पूरा साइट मैप रेडी है। तो इसमें अभी हम एक साइट मैप बनाएंगे, है ना। तो ये साइट मैप जो है ये पूरा वायर फ्रेम क्रिएट कर देगा। तो अभी हम साइट मैप के लिए कंपनी डिस्क्रिप्शन लिखते हैं कि क्या चीज़ हमें बनाना है और कितने पेजेस इसमें, कि वेबसाइट में कितने पेजेस रहेंगे आपके। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेम वही डाल लेते हैं, design अब design a website for yoga studio, है ना। तो अभी हम इस चीज़ को लिखते हैं और यहाँ पे देखते हैं इस साइट मैप कैसे जनरेट होगा। तो एक बार मैं साइट मैप भी आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा जूम करके, है ना। सो अभी तो ये हमारा ये जूम हुआ। अभी यहाँ पे हम इसको जूम इन कर लेते हैं, है ना। ये देखिए ये हमारा साइट मैप है, इसका साइट मैप इसका ऐसा रहेगा। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हंड्रेड कर देते हैं, है ना। फिर इसके बाद साइट मैप से ये क्रिएट करते हैं। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये हमारा प्रॉम्प्ट था यहाँ पे, अभी हम इससे जनरेट करते हैं। ये देखिए जनरेट करते ही धीरे धीरे ये जनरेट करने लगेगा, है ना। ये भी साइट मैप जनरेट कर रहा है, तो साइट मैप से ही पूरा ये वायर फ्रेम जनरेट करेगा। साइट मैप में क्या हमारे होम सेक्शन में क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए वो पूरा ये एकदम जनरेट करके दे रहा है, है ना। फिर इसके बाद अबाउट अस में क्या होना चाहिए, है ना। फिर क्लासेस, ब्लॉग, जो ये, ये जो सेक्शन है वो सारा ये बना के दे रहा है। तो यहाँ पे जैसे हम क्रिएट करेंगे जनरेट, तो ये जनरेट करने लगेगा। यहाँ पे जनरेट करेंगे, यहाँ पे जनरेट करेंगे ये। तो जैसे हम जनरेट वाला बटन दबाएंगे इसका, तो ये जनरेट करने लगेगा। ये देखिए एआई कितने फास्टली जनरेट करके दे रहा है। तो ये जो यूज़र एक्स स्ट्रेटेजी का काम है, यूएक्स स्ट्रेटेजी बोलते हैं इसको, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, है ना। क्योंकि मैंने कर रखा है वेबसाइट के लिए, क्लाइंट के लिए अपने, तो मुझे कम से कम एक वीक लगा था ये पूरा जो साइट मैप रेडी करना है, करने में, है ना। और यहाँ पे ये काम विद इन वन और टू मिनट हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छा प्लगइन है जो you I x designer को यूज़ करना चाहिए, है ना। और ये देखिए पूरा साइट मैप इसने क्रिएट करके दे दिया है कि क्या चीज़ कैसे होनी चाहिए, कहाँ पे होनी चाहिए। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इसको करेंगे क्रिएट, है ना। तो इससे हम वायर फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो अभी हम इसको कर देते हैं क्लोज, है ना। इसको हमने बंद कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से वायर फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो हम वायर फ्रेम पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने वायर फ्रेम पे क्लिक किया, ये देखिए इसने वायर फ्रेम जनरेट करना शुरू कर दिया। तो अभी थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं आप लोगों को। ये देखिए, ये देखिए इसने पूरा वायर फ्रेम क्रिएट कर दिया और बहुत ही एकदम गजब का लुक है, है ना। तो ये देखिए आप यहाँ से हम सारे एलिमेंट जो है वो रिप्लेस कर सकते हैं जिस तरह से लगाना चाहें। मान लीजिए हमें ये वाला स्टाइल पसंद है तो हम इस वाले स्टाइल को अपने इसमें यूज़ कर सकते हैं, ये वाला स्टाइल, ये वाला, तो जैसा हमें रखना है हम रख सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमारा Wireframe Designer में नहीं थी, हमें एक जो वो Design करके दे रहा था उसी पे हमें वर्क करना था, है ना। तो ये देखिए यहाँ से बहुत सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। यहाँ से जनरेट कॉपी कर सकते हैं, इसको एक और जनरेट कर दिया हमने, तो ये देखिए दूसरा जनरेट करने लगा ये, है ना। तो इसमें हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें, है ना। रीसेट कॉपी, तो ये जो है बहुत ही अच्छा प्लगइन है। बट ये एक इसने पेज सिर्फ Design किया, बाकी के पेज देखिए सिर्फ होम पेज जो है वो हमें दिख रहा है और सिर्फ इसमें एक Design मिलता है। अभी मैं दूसरा अगर करूँगा तो वो पेड होगा, तो वो फिर आपको पेड लेना पड़ेगा, है ना। तो ये देखिए इसने सारे पेज जो है वो लॉक कर रखे हैं। तो इसलिए बोल रहा था मैं पहले कि ये जो वाला, ये वाला जो प्लगइन है वो पेड प्लगइन है, है ना। तो लेकिन जो प्ले पेड है ये वो वो वर्थ it है, है ना। तो अभी इसने काफ़ी अच्छा Design बना के दे दिया है। तो इस प्लगइन का नाम है Relume. तो अभी ये काफ़ी फेमस है, अभी जस्ट लेटेस्ट आया है, तो अभी ट्रेंडिंग में भी है ये जो प्लगइन है। और सारे डिज़ाइनर्स अभी जो लेटेस्ट है यही यूज़ कर रहे हैं, इसमें लेटेस्ट चीज़ें हैं, है ना। अभी लेटेस्ट आया है तो लेटेस्ट चीज़ें ही हैं इसमें। तो सबसे अच्छी बात है ये कि इसको हम कॉपी करके डायरेक्ट figma में ले जा सकते हैं, है ना। अभी तो ये मैंने Relume खोल के दिखाया आपको, तो इसको यहाँ से हम कॉपी करेंगे। अभी यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि ये अपग्रेड मांगेगा पेड के लिए, तो नॉर्मली यहाँ से हम इसको कॉपी करके डायरेक्ट figma में ले जा सकते हैं। एंड जिसको नहीं पता ये webflow में भी यूज़ हो सकता है बहुत ही ईजिली। सारे जो वायर फ्रेम्स हैं वो एक्सपोर्ट हो जाएंगे आपके webflow में, है ना। तो ये डायरेक्ट ही figma में चला जाता है, इसका जो figma है डायरेक्ट बन जाता है, एकदम इसने न्यू उससे बना के रखा है। तो इसको आप figma में प्रॉपर एक website design कर सकते हैं, है ना। तो गाइज ये वाला प्लगइन जो है काफ़ी यूज़फुल है। सो अभी हम आ जाते हैं अपने figma पे। ये देखिए यहाँ पे, तो जिस तरह से ये टेन डिज़ाइंस फ्री दे रहा है तो मुझे ये भी काफ़ी अच्छा प्लगइन लग रहा है। तो अभी देखिए हमारे पास एट बचा है, तो आप टेन टेन करके काफ़ी, मतलब अगर आपके पास दो या तीन अकाउंट्स हो तो उनमें आप यूज़ कर सकते हो, है ना। तो आप अच्छे खासे डिज़ाइंस बना सकते हो इससे।
सो ये भी कोई मतलब ख़राब नहीं है, बट उससे थोड़ा सा कम डिज़ाइंस इसके अच्छे हैं। सो वो थोड़ा लेटेस्ट है इसलिए थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आ, मेरा जो वोट है, अगर आप ये चाहते हो कि मैं बताऊँ कि मैं कौन सा ज़्यादा यूज़ करता हूँ, तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए तो अभी wireframe designer यूज़ कर रहा हूँ, बट मैं Relume पे शिफ्ट हो रहा हूँ, तो इन फ्यूचर मैं Relume पे शिफ्ट हो जाऊँगा। तो अभी मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, तब तक तो मैं ये यही Wireframe Designer यूज़ कर रहा हूँ। गाइज होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, ये जो दो प्लगइन्स हैं आपको काफ़ी अच्छे लगे हों, यूज़फुल लगे हों। तो अगर आपको यूज़फुल लगे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, है ना, लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो इस तरह के जो डिज़ाइन से रिलेटेड, figma से रिलेटेड tutorials या टिप्स कुछ भी आता है तो मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। तो अभी ये जो लेटेस्ट आया था Relume, उसकी भी डिटेल मैंने आपको दे दी है। अभी मैं एक प्रॉपर जो है Relume का tutorial ले आऊँगा, अगर आप लोग मुझे कमेंट करोगे, थोड़ा सपोर्ट करोगे तभी मैं लाऊँगा, क्योंकि उसमें थोड़ा सा मेहनत लगेगी प्रॉपर वीडियो बनाने में और वेबसाइट को Design करने में। तो आप लोग थोड़ा हेल्प करोगे, थोड़ा मुझे सपोर्ट करोगे, सब्सक्राइब करोगे मेरे चैनल को, तो ही मैं थोड़ा सा ये कर पाऊँगा, है ना। तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। होप कि आपको वैल्यू मिली होगी मेरे इस tutorial से। अगर वैल्यू मिली है तो बहुत ही अच्छी बात है, इस तरह की वैल्यू मैं आप लोग को प्रोवाइड करता रहूँगा। और होप कि आप लोगों को अच्छी चीज़ें ही बताऊँ, अच्छी नॉलेज है वही दूँ मैं आप लोगों को। तो गाइज़ इस वीडियो को हम यहीं पे रैप अप करते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तो देखते रहिए मेरे चैनल को Design ki Baat. तो बाय बाय गाइज़।